नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रीतम और आप देख रहे हैं Being Smartseeker. तो इस चैनल का यह पहला वीडियो है और आज इस पहले वीडियो से हम लोग एक्सेल सीट का ट्यूटोरियल स्टार्ट करने वाले हैं, जिसमें आज के इस वीडियो में हम लोग सेल के बारे में जानेंगे। एक सेल के अंदर हम लोग कौन-कौन सा ऐसा ऑप्शन है जिसे यूज करके किसी भी सेल को अट्रैक्टिव बना सकते हैं, आज के इस वीडियो में जानेंगे। और साथ ही साथ एक से लेकर के दस तक पॉइंट जो आपके डिस्प्ले पर दिख रहा है उसके बारे में हम लोग वन टू वन करके जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग। एग्जाम्पल के लिए हमने एक एक्सेल सीट ओपन कर लिया है जिसमें एक सेल के अंदर इतना सारा टेक्स्ट हमने लिखा हुआ है और जितना सारा हमने ऑप्शन आपको डिस्प्ले करके दिखाया था वो साइड में हमने वन टू वन करके एक से लेकर के नौ तक हमने लिखा हुआ है। तो सबसे पहले हम सारे ऑप्शन को यूज करना जानेंगे और उसके बाद ये सीट के अंदर जो सेल है और इस सेल को जिस प्रकार से हमने अट्रैक्टिव बनाया है इस प्रकार से आपको बनाना इस वीडियो के अंतर्गत सिखाने वाले हैं। हमारा पहला पॉइंट है फॉन्ट चेंज करना। किसी भी सेल में यदि आपको फॉन्ट को चेंज करना है तो सबसे पहले आप डबल क्लिक करें और उस टेक्स्ट को सिलेक्ट करें। जैसे कि हमने इस सेंटेंस को सिलेक्ट किया और मुझे इसका फॉन्ट चेंज करना है तो सबसे पहले हम होम बटन पर जाएंगे और यहाँ पर फॉन्ट के ऊपर क्लिक करके जो भी फॉन्ट हम सिलेक्ट करेंगे उस फॉन्ट में ये टेक्स्ट ऑटोमेटिक चेंज हो जाएगा। सेकेंड ऑप्शन है सेंटेंस ब्रेक करना। ध्यान रहे कि सेंटेंस ब्रेक करना, थर्ड ऑप्शन पैराग्राफ चेंज करना, या फिर ये जो वन नंबर पॉइंट और टू नंबर पॉइंट दिख रहा है इसके बीच का जो स्पेस है, यदि आपको स्पेस देना हो तो तीनों में एक ही ऑप्शन यूज करेंगे, अल्ट प्लस इंटर। यदि आपको यहाँ पर स्पेस देना हो तो अल्ट के साथ इंटर बटन दबाते जाइए और आपका स्पेस ऑटोमेटिक होते जाएगा। यदि आपको सेंटेंस ब्रेक करना है तो जहां पर हाईलाइट हो रहा है, यदि यहाँ पर यदि हमने हाईलाइट किया, यहाँ से हमें सेंटेंस को ब्रेक करना है तो बस यहाँ से अल्ट प्लस इंटर बटन दबाएंगे, वो सेंटेंस ब्रेक हो जाएगा। जैसा कि ये हमने सिंबल के साथ में सेंटेंस ब्रेक करके तीन अलग-अलग सेंटेंस तैयार किया है। सेम यदि पैराग्राफ भी चेंज करना हो तो ये अल्ट प्लस इंटर बटन दबाने के साथ स्पेस बार का यूज करके हमने पैराग्राफ को चेंज किया है। यह ध्यान रहे आप सभी लोगों को कि एक सेल के अंदर सबसे ज्यादा अल्ट प्लस इंटर बटन का ऑप्शन यूज करके सेंटेंस को ब्रेक करते हैं या फिर पैराग्राफ को चेंज करते हैं, और ये daily day to day work life में यूज होता है। फोर्थ नंबर है टेक्स्ट कलरिंग, अगर किसी भी टेक्स्ट को आपको कलर करना है तो सबसे पहले आप उसे सिलेक्ट करें, उसके बाद होम बटन में जाएं, होम के बाद आप आ जाएं फॉन्ट कलर में। फॉन्ट कलर में जाकर के जो कलर आप यहां से सिलेक्ट करेंगे उस कलर में वो टेक्स्ट ऑटोमेटिक चेंज हो जाएगा। फिफ्थ नंबर है सिंबल ऐड करना। यदि आपको कहीं भी सिंबल ऐड करना है, जैसे कि हमने किया हुआ है, यहाँ पर ये आर करके घेरा हुआ है, ये एक प्रकार का सिंबल है
और यह जो दिख रहा है यह भी एक प्रकार का सिंबल है। तो यदि हमें यहाँ पर सिंबल ऐड करना है तो सबसे पहले वहाँ पर डबल क्लिक करके हाईलाइट करेंगे, उसके बाद जाएंगे इंसर्ट में। इंसर्ट में सबसे राइट साइड में सिंबल का ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक करें और उसके बाद एक सिंबल का अलग से टैब ओपन होकर के आएगा। जो भी आपको सिंबल ऐड करना है, जैसे कि हमें कॉपीराइट वाला एक सिंबल है, इसे यहाँ पर ऐड करना है, तो जस्ट इसके ऊपर क्लिक करके आपको हाईलाइट करना है और उसके बाद इंसर्ट बटन पर क्लिक करके इस टैब को क्लोज कर देना है। यहाँ पर ये ऑटोमेटिक अपना कॉपीराइट वाला जो सिंबल है वो ऐड हो चुका है। उसके बाद अपना ऑप्शन है सिक्स्थ नंबर पे बोल्ड या फिर Italic करना। किसी भी टेक्स्ट को यदि आपको बोल्ड या फिर Italic करना हो तो उस टेक्स्ट को आप सिंपल सिलेक्ट करें और उसके बाद कंट्रोल बी बोल्ड हो जाएगा। यदि अंडू करना है तो फिर से कंट्रोल बी का बटन दबा लें और यदि आपको Italic करना है तो कंट्रोल के साथ आई बटन दबा लें और सेम बटन दबा करके आप इसे अंडू भी कर सकते हैं। तो हमारा सातवां नंबर है Underline करना हो तो हम कौन सा ऑप्शन यूज करेंगे। तो सेम हमें पहले टेक्स्ट को सिलेक्ट कर लेना है और उसके बाद कंट्रोल के साथ यदि हम यू दबाते हैं तो वो ऑटोमेटिक Underline में कन्वर्ट हो जाएगा। यदि आपको मैनुअली करना है या फिर आपको जरूरत पड़ गया कि हमें Double Underline करना है जो कि आठवें नंबर ऑप्शन पर दिख रहा है, तो सबसे पहले हम होम बटन में जाएंगे और उसके बाद Underline का ऑप्शन आपको दिखेगा। जस्ट उसके एरो पर क्लिक करके या तो आप Double Underline कर सकते हैं या फिर सिंगल Underline यहां से सिलेक्ट कर सकते हैं। यदि आपको अंडू करना है तो सेम कंट्रोल प्लस यू या फिर यहां पर जाकर के उस सेल को, उस टेक्स्ट को सिलेक्ट करके उसके ऊपर फिर से टैप करने पर वो ऑटोमेटिक अंडू हो जाएगा। उसके बाद लास्ट वन है जो नाइन्थ नंबर पे है, फॉन्ट का साइज किस प्रकार से आपको चेंज करना है। तो सबसे पहले आप उस टेक्स्ट को सिलेक्ट कर लें जिसका फॉन्ट का साइज आपको चेंज करना है और होम बटन में जाए। होम बटन के बाद में आपको Font size का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ से आप जो साइज सिलेक्ट करेंगे वो साइज में वो वाला सिलेक्टेड टेक्स्ट ऑटोमेटिक कन्वर्ट हो जाएगा। तो अभी हम लोग फॉन्ट को चेंज करना, सेंटेंस ब्रेक करना, पैराग्राफ चेंज करना या फिर पॉइंट के बीच स्पेस देना, टेक्स्ट को कलर करना, सिंबल ऐड करना, बोल्ड करना, Italic करना, उसके साथ साथ underline and double underline करना और लास्ट वन है फॉन्ट का साइज चेंज करना सीखें। तो इस प्रकार से हम एक सेल के अंदर बहुत ही बढ़िया अचीवमेंट का सीट बनाना सीखे हैं। तो जितना सारा ऑप्शन हमने बनाया है इसको एक डायग्राम से हमने आप सभी लोगों को बताया है और यह डायग्राम आप सभी लोगों को प्रैक्टिकल करते समय काफ़ी हेल्पफुल होगा। जैसे कि अगर आपको सिंबल ऐड करना है तो इंसर्ट बटन में जाकर के सिंबल के ऑप्शन पर जाना है। यदि आपको फॉन्ट का कलर जो चेंज करना है वो होम में जाकर के फॉन्ट का कलर के ऊपर जाना है। यदि आपको बोल्ड करना है कंट्रोल बी, यदि आपको डबल अंडरलाइन करना है तो होम के अंदर अंडरलाइन वाले ऑप्शन में जाना है। यदि आपको अंडरलाइन करना है तो यहीं से जाकर के वो भी ऑप्शन आप यूज कर सकते हैं। यदि आपको Italic करना है तो कंट्रोल प्लस आई, यानी कि सारा ऑप्शन हमने यहाँ पर दे रखा है। आप इसका चाहे तो स्क्रीनशॉट लेकर के अपने फोन में या फिर कंप्यूटर में सेव करके रख सकते हैं। आज के वीडियो में बस इतना ही। यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आपको आ, कुछ नहीं समझ में आया तो आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।